ओम नमो भगवदेवा सुदेवाए अक्षे तृतिया के खास मौके पर खरदारी का भी विशिस महत होता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस दिन जो खरिदी किया जाता है वो अक्षे रहता है अक्षे तृतिया के दिन को अबूज मुहरत माना जाता है मानेता है कि इस दिन कोई भी शुब काम बिना मुरत दे किया जा सकता है इस दिन भगवान मिश्णू और मातालक्षमी की पूजा करने पर शुब फल मिलता है अक्षय तृतिया के दिन भगवान परशुनाम का जन्म हुआ था पवित्र दिन पर दान पूर्ण करने का भी विश्यिस महत्व है अक्षा तरितिया के पर सोना खरकेड़े की भी परमपरा है ऐसा माना जाता है कि इस दिन जो सोना खरीता है उसकी घर परिवार में सुकh समर्द्धी आती है अक्षा तृतिया का पर पित्रों को प्रसंड करने के लिए शुब माना गया है इस दिन पिंदान करने से पित्रों का आश्रवाद मिलता है पित्रों का आश्रवाद प्राप तोने से जीवन में आने वाली परशानियाद दूर होती है सत्यूग और तृता युग का आरम अक्षा तृतिया से ही माना जाता है कि इस्तितिय पर ही द्वापरियुक का समापन हुआ था मातालक्ष्मी आपके जिवन में हमेशा एश्वर बना रखें यही हमारी कामना है और आप से यही निवेदन भी है क्योंकि करोना काल चल रहा है ऐसे समय में अक्षेत्रितिया का जो पूजन है विदी विदान से आप अपने घर में करें श्रद्धा से करें आपको जरूर लाब होगा अगर आपको हमारा वीडियो चल लगाज वेस्बूक पेज पर लाइक करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें तोच यहाँ है हर परिवर्तन की खबर यहाँ है हर लोगों की बुलंद आवाज यहाँ है राजनिती खेल फिल्म उद्योग विग्यान की हर बात यहाँ है हर अधिकारों की बात यहाँ है अन्याए के खिलाब संघर्ष यहाँ है हर करतव्यों की बात यहां है यहां है ललुराम.com सच कहेंगे ललुराम असर भी असरदार भी खबर भी सरोकार भी ललुराम.com सच कहेंगे ललुराम